नवश्कार दोस्तों स्वागत करते हैं आपका हमारे चैनल में और आज हम डिस्कस करेंगे आपके सामने आनलाइन एजुकेसन सिस्टम के बारे में ठीक है हाल है में COVID-19 के मद्धे नजर अब धीरे धीरे सिच्छा के अन्य जो पैटर्न हो सकते हैं उनको तलास करने की बात चल लएए तो अगर बात करें हम मानो संसातन विकास मंत्राले की तो उन्होंने गाइडलाइन जरी किया है कि उच्छ सिच्छा के लिए जैसे आप हम जानते हैं कि NPTEL और आपका स्वयम जैसे मंच ऐसे माध्यम हैं जहां पे मैसिव ओपन आलाइन कोर्स MOCS आपको मिल जाता है अब NPTEL पहरी बात तो एक्जाम के लिए से पहले समझो कभी कभी छोटे एक्जाम में ग्रूप D ग्रूप C के एक्जाम में आपसे किवल इतना ही पुछ सकता है कि क्या आप NPTEL का फुल फार्म जानते हो क्या तो इसको इसका फुल फार्म समझेगा National Program on Technology Enhanced Learning इसको NPTEL के नाम से जानते हैं दूसरे एप जिसकी मैं चर्चा कर रहा हूँ वो है Study Based of Active Learning for Young Aspiring Minds ठीक है तो यह आपका स्वयम इसको सौट्केट में बोलते हैं NPTEL और स्वयम तो ऐसे मंच हैं जो Open Online Course को आफर करते हैं अब यहाँ पर समझने वाली बात है क्योंकि हम हमेशा सर्चा इस समय कर रहा है कि जितने भी कोर्स हैं उचिसिछा की मैं बात करूँ तो यदि भगवान की किरबास से आपने बीटे किया हुआ है तो ऐसा लगभा कोई छात्र नहीं होगा जो NPTEL के बारे में न जानता हूँ उसमें actually होता क्या है कि जो जितने बड़े एनाइटीज हैं उनके प्रोफेशर आ करके एक कोर्स डवलप करके आपको उसको प्रोवाइड करते हैं जैसे माल लीजे कि कोई मेकेनिकल का बंदा है ठीक है उस मेकेनिकल वाले को अगर कोई पर्ठीकुलर सब्जेक्ट जैसे स्ट्रेंध आप माटेरियल पढ़न अनलाइन कोर्स की इतनी ज़्यादा बातें क्यों चल रही है उसके पीछे की वज़ा क्या हो सकती है उसको प्रोसाहित ही क्यों किया जा रहा है न किया जाए तो समझने वाली बात है कि बात को बताता है कि भारत में मौझूद ग्रामीर तथा सहरी बुनियादी धाजे में विसमता कर्मचारियों की जो परिवर्तनी गुडवत्ता है उसकी वज़ा से जो विकल चुना जा रहा है आनलाइन एजुकेशन का उसमें दिक्कत है इसको थोड़ा डीटेल में समझेगा यह छोटी सी बात है समझने वाली गहराई वाली बात समझेगा भारत में आमीर तथा सहरी बुनियादी ढाँचे आप जानते हो कि भारत तो एक ऐसा राष्ट्र है जिसमें ग्रामीर चेतर काफी है 50% उपर आज विद्यमान है ठीक है और उसमें बुनियादी ढाँचे अरथात समझेगा बुनियादी ढाचे अरथात जो अनलाइन एजुकेशन के बात करो तो उसके लिए महतपुन है जैसे electricity connectivity ठीक है तो मैं अगर अपने assessment की बात करूँ तो गाउं में ऐसे ऐसे गाउं है जहां पे 15-15 दिल लाइट नहीं रहती तो भाईया उसका तो online जो किसा खतम दूसरी बात अब वो ऐसे उपलब्द जो electronic उपकरन है वो सब हर गरीब आदमी कैसे अफूड करेगा यह है आपका बुनियादी रहाचा तीसरी बात यह है internet connectivity अच्छी नहीं है ठीक है electricity internet connectivity और मैंने आपको बताया कि बुनियादी रहाचे तो यह कुछ दो तीन ऐसी बाते हैं अगर इदने को ही आप समझ लें तो आपको समझ में आ जागा कि online education ज प्रयोगात्मक अवयों की आवसकता होती है online उनका बिकल्प नहीं हो सकता अब समझ यह जैसे chemistry में ठीक है आपको उसमें अलग लगतर के टेस्ट होते हैं जिसमें आम और चार को मिलागर के आप मालीजे salt बनाते हैं ठीक है ऐसी छोटे-छोटे जो experiment हैं जिससे बच्चे सम टेलिस्कोप के बारे में जाना है लेंस के combination के बारे में जाना है वो कैसे जानेगा वो सारी चीजे online देखर के थुड़े सीखता मैं आपको बताओं मैं class 10 तक lens को मैं two dimensional मानता था क्योंकि हम लग वही देखते थे जब मैंने देखा तो अरे यह कटोरा टाइप का होता है तो बैंड विर्थ की बात करें और विस्वसने connectivity के बात करें ऐसा हर नहीं है कि internet connectivity अच्छी है अच्छे अच्छे college के आसपास भी internet connectivity अच्छी नहीं है तो उस समय यह बात देखने को मिलती है कि इसमें digital भी भाजन होता है चीक है और वित्तिय जो स्रोत हैं उसमें भी पहुंच city मिल नहीं है कि नहीं मिल नहीं है यह बातें समान तो नहीं हो सकती न अब आप कहते हो कि laptop से आप zoom app डाउनलोड करो या फिर अगर मालीजग कोई दूसरा app डाउनलोड करके आप पढ़ना चाहते हो तो यह कैसे possible है गरीबाद में कैसे afford करेगा ठीक है उसके पास तो यह ची महीर प्रभाव पढ़ेगा अब ऐसा नहीं है कि मानविकी के subject humanity के subject को आप ऐसे ही रट्टा मार के पढ़ा दोगे आप जानते हो कि यहां अगर हिंदी की बात करें तो हिंदी अगर हिंदी साहित का इधियास आपने पढ़ा है आपको समझ माता होगा कि हिंदी भी पिछले 200 सालों से लगातार बदल रही है इसी तरीके से science में अलग-अलग innovation होते रहते हैं कभी कुछ theory आती है कभी कुछ theory आती है ठीक है तो अगर उसी चीज को बिना अनुसंधान के update करने के बिना अगर आप पढ़ाओगे ठीक है तो वो अच्छी बात नहीं है अब अगर माल आती है जो कि अनुकूल प्रभाव नहीं डालती है अनुसंधान के छेत में अगली बात क्या है इसको मैंने बताया है लेकिन फिर से में बताना चाहता हूं कि सभी छात्रों की internet पर समान पहुंच नहीं है यह कड़वा सच है लेकिन इसको माना पड़ेगा व्याख्यानों क खराब वीडियो संस्क्रण होती है सभी सिच्छा किससे संतुष्ट नहीं है ऐसा हर बार नहीं हो पाता कि वीडियो अच्छी बने कि उसके लिए अच्छा खासा नेट चाहिए 4G, 5G, ऐसा कुछ मिले नेट तब जाके तो ठीक है कहीं कहीं 3G चल ला है कहीं 2G चल लेवल के आपकी स्पीड आ रही है तो उसकी वज़ए से वीडियो का जो क्वालिटी है वो गिर जाती है तो वो भी आपका संतुष्ट नहीं हो पाते टीचर ठीक है काफी लंबे समय से भारत में उच्छ सिच्छा अभिजात्य स्वरूप में बहिस्कृत करने वाली रही है कहने वा तो जो पहले से नहीं पढ़ना चाते थे उनको आप दुबारा बीना सामने प्रजेंट हुए कैसे पढ़ा सकते हो यह पॉसिबल लगता है क्या तो सिच्छा ग्यान अरजन के बारे में कम तथा डिगरी हाफसिल करने के बारे में अधिक हो चुकी है यह बात कड़वी सच् चुकी है तो इसा कोई भी संस्थान नहीं है जो कम से कब देर सव तापमोश संस्थान वर्ड के तापमोश संस्थान में आ सके तो यह कहीं नहीं हमारे एजुकेशन system को चुनोती है उसको हमें स्विकार करना चाहिए तो आपकड़ी है लिगन समझना चाहिए अब सिच्छ वही पढ़ाओ, ठीक है, ऐसी चीजे ना पढ़ाएं, जिनका कोई उपयोगिता ना हो, आउट्डेटेट चीजे पढ़ाओगे आप, तो क्या मतलब हो उससे, ठीक है, इंजीनिंग कर रहे हैं स्टुडेंट, उन्हें 190 की किताब लेके बैठे हैं, आटो मुपाइल की किताब गोशिज करता है, कि आपके दिमाग में क्या चला या फिर आप क्या ढोना चाहते हो, तो अगर इसका असेस्मेंट आसान हो जाएगा, तो थोड़ी सी मदद जरू मिल सकती है, अगली बात है, साच्छणीक सामगरी को अन्य राष्टी भासाओं में उपलब्द कराए जाए ठीक है, ऐसा भी हो सकता है, कि जैसे मैंने कहा, कि हमारे इंडिया का ऐसा कोई संसानी है, जो कि टाप 150 वर्ड के कालेज़ में हो, तो अगर इसमें आप अलग अलग राष्टी भासाओं में इसका अनुवात कराए जैसे माल लिए, कि हिंदी में करा दीजे, तमिल में करा द मेरा डिसकसन है, वो ये है, कि डिजिटल इंफरास्ट्रक्चर को सुधारने, और प्रतिक जरूरतमंद छात्रों को लैटाप तर्था स्मार्ट पोर तक पहुँच सुनेशित करने, के लिए राज्यों के अधिकांस जिम्मेदारी उठानी पड़ाई, हर काम केंद सरकार य आनलाइन एजुकेशन के लिए तैयार है, ये किवल COVID-19 के मद्धे नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप समझेगा बात को, कि अगर स्मार्ट वे में जो चात्र नहीं जा पारा है, अगर उसको वीडियो पलब्ध हो जाए, तो वो आसानी से वीडियो को देख करके अपनी फु जो होती, वो सबसे अधिक होती है, लेकिन अब ऐसा कोई और L.I.I. आ गया है, और कोई मिटल अनुसंधान का लिया गया है, आप अपडेट नहीं हो, आप किताब से पढ़ आप गलत हो जाओगे, ठीक है, तो इसलिए आथेंटिक और आनलाइन संस्क्राण इंफ्राश्ट प्लुटाब अनलाइन प्लुटाब शॉचर कोई मिटल आपड़।